दोस्तों आपने एक बात नोटिस की होगी कि कुछ लोग दिन रात मेहनत करते हैं लेकिन फिर भी उनके पास जादा पैसा नहीं होता है वहीं कुछ लोग बहुत कम मेहनत करते हैं और घर बैटे ही लाखो करोडो कमा देते हैं ऐसा आपके अच्छी और बुड़ी किसमत की चलती होता है पैसा कमाने के लिए आपके लग का साथ होना बहुत ही जरूरी होता है जिस व्यक्ते के इकिसमत बुड़ी होती है उसके घर में रखा करोडो रुपय में किसी अनहोनी के वज़े से खर्च हो जाता है और वो रोड़ पर आजाता है जब भी बात पैसों से जुड़ी होती है तो साथ में लक्षमी मा का नाम जरूर आता है हिंदो धर में लक्षमी जी को धनकी दिवी माना गया है ऐसा कहा भी जाता है जिस घर में लक्षमी का वास होता है वहाँ पैसों की कभी कोई कभी नहीं होती है लेकिन घर में लक्षमी को बुलाना इतना आसान भी नहीं होता है और यदि लक्ष्मी आपके घर आभी चाहे तो से रोप पाना बहुत ही कटेन कारी होता है लेकिन आप टेंसर ना ले आज हम आपको एक ऐसा सांधार उपाई बताने जा रहे हैं जिसे अजमानी के बाद लक्ष्मी आपके घर हसी खुशी आएगी और काफी दिनों तक रहेगी हेलो दोस्तों दर डिवाइन सोल में आप से भी कब बहुत बहुत स्वागत करती हूँ यदि आप चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना बिल्गूल न बोलें साथ ही नोटिपिकेशन बेल को जरू प्रेस करें ताकि हमारे आने वाले हर लेटेश वीडियो की जानकारी आप तक ततकाली पहुन सके दोस्तों, आज हमारे को एक ऐसा सांदार रोपाई बताने जा रहा हैं जिससे अजमानी के बाद लक्षमी आपके घर हंसी खुशी आएगी और काफी दिनों तक टिकी रहेगी दरहसर लक्षमी को अपने घर रोखने के लिए आप घर की तीजोरी में एक खास चीज रखें आमतोर पर हर कोई घर की सभी कीमती चीजे अर्मारी या तीजोरी में एक साथ रखता है ऐसे में इन कीमती चीजों के साथ आपको एक खास चीज और रखनी है तो चलिए जानते हैं क्या है वो चीज लक्षमी जी को घर में हमेशा के लिए रोकने के लिए तीजोड़ी में एक चानी का सिखा रखना होगा लेकिन ये सिखा कोई आम सिखा नहीं होगा इस चानी के सिखी पर लक्षमी जी की परतिमाब बनीवी होने चाहिए ये सिका आपको बजार में आसानी से मिल जाएगा इस सिके को आप सुक्रवार के दिन घर लाइए इसे तीजोरी में रखने से पहले पूजा घर में लक्षमी मा के सामने रखें अब एक घे का दीपक प्रजोलित करें इसकी बाद लक्षमी जी की आर्थी करें पहली आर्थी लक्षमी मा को दें और दूसरी इस सिके को दें अब सिके की कुमकुम अबीर और चावल से पूजा करें इसके बाद लक्षमी जी के हाँ जोर कर उन्हें घर आने पर नियोता दें अंत में इस सिक्के को एक लाल कपड़े में लपेट कर तीजोरी में रख दें इस बात के ध्यान रखी कि आप हर सुक्रवार इस सिक्के को तीजोरी से बाहर निकाले और इसकी विधिवत पूजा करके वापस रख दें ऐसा करने से लक्ष्मी माता आपके घर में सदा बनी रहेगी और आप तो जानते ही हैं जहां लक्ष्मी जी होती है वहां धर्म का कभी भी अभाव नहीं होता है दोस्तों मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत ही पसंद आई होंगे और आप सभी के बहुत ही काम आने वाली है ऐसी और वी डिरो जानकारी के लिए अपलगतार हमारे चैनल पे बने रहें अगले वीडियो में एक नई जानकारी और दोस्तों जानकारी के साथ फिर से मिलोंगे तब तक के लिए प्यार बड़ा नमस्कार